Hello friends, my soul purpose my soul mission में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, मुझे कुछ इसी वक्त CHANNEL MESSAGE uh, मिला है। I need to deliver to all of you. थोड़ा सा खट्टा है, थोड़ा सा मीठा है, कुछ अजीब सा ही है, चुलबुला सा है, वियर्ड है। आप में से कुछ लोगों को लगभग हो सकता है एक दो दिन बहुत अजीब सा हार्ट स्पेस में हैवीनेस लग रही होगी। आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ये कलेक्टिव की एनर्जी है, ठीक है। कुछ सोच रहा होगा कि शायद डीएम की एनर्जी है। कुछ सोच रहे होंगे कि ये Negativity है, ठीक है। हो सकता है पॉसिबल कि आप में से कुछ लोग ये तीनों का ही सामना कर रहे होंगे, Negativity होगी, कलेक्टिव की एनर्जी भी आप लोग पिक करते हैं, आप लोग एम्पैथ्स हैं और आप लोग अपने डीएम की एनर्जी भी पिक कर सकते हैं। डीएम की एनर्जी इस वक्त थोड़ी सी भिन्न है, सेपरेट है। कोई डीएम है जो कि बिल्कुल नॉर्मल है, वो अपनी लाइफ में फोकस है, वो खुश है क्योंकि आप उनकी ज़िंदगी में हो। बहुत सारे यूनियंस हुए हैं तो बहुत सारे collective of the DMs satisfied है अपनी लाइफ में, फुल एनर्जी के साथ फोकस है अपना काम करने में। बहुत से डीएम्स जो कि अभी यूनियन में नहीं हैं आप लोग, तो वो आपको मिस कर रहे हैं, बुरी तरह मिस कर रहे हैं। और कुछ डीएम्स ऐसे भी हैं कि चाहे आप यूनियन में हो या ना हो, वो अपनी ही ज़िंदगी, अपने फोकस को, अपने आ, अपने कैरियर, अपनी पढ़ाई, जॉब, बिजनेस, व्हाटएवर, अपने फोकस को उसमें डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। वो आपके बारे में कुछ नहीं सोच रहे हैं। कुछ डीएम ऐसे भी हैं, कुछ डीएम ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आपके बारे में, लेकिन कुछ बोलना नहीं चाहते। कुछ डीएम ऐसे हैं जो आपके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं, वो अपने काम में फोकस्ड हैं, ठीक है। और कुछ डीएम बहुत खुश हैं, बट ये एनर्जी नहीं है जो मैं चैनल करना चाह रही हूँ। एनर्जी थर्ड पार्टी। कुछ डीएम ऐसे हैं जो कि इतने सेटिस्फाइड हो गए आपकी एनर्जी लेके, इतने खुश हो गए कि उन्हें फिर से दिमाग में ऐसा आया कि मैं थर्ड पार्टी के बगैर भी नहीं रह सकता, थर्ड पार्टी भी चाहिए और आप भी चाहिए। I don't know ये मिक्स फीलिंग्स क्यों हैं। क्या आपके अंदर भी है ऐसा क्या? जाइए, झांकिए, खुद से पूछिए, क्या आप भी अपनी लाइफ में कहीं किसी टॉपिक पे कन्फ्यूजन्स में हो? मैं ये नहीं कह रही कि शायद आप भी आ, आपकी लाइफ में कोई सोलमेट से आप डील कर रहे होगे और अपने डीएम से भी डील कर रहे होगे, इसलिए आपका आपका डीएम ऐसा कर रहा है। मैं ये नहीं कह रही हूँ, ये भी पॉसिबिलिटी है, ये भी हो सकता है, but this is a sign of confusions.
Confusion in taking any decision. तो अगर ऐसा आपकी लाइफ में है तो जाइए उस जगह जाइए, एनालाइज करिए कि मैं कहाँ लाइफ में कंफ्यूज स्टेट में हूँ, एनालाइज करिए, उसको हील करिए and come to the one solution. क्योंकि हो क्या रहा है दोस्तों, ये जो एनर्जी है यहाँ पर आपके डीएम थर्ड पार्टी को एनर्जी दे रहे हैं, दिक्कत ये है। और थर्ड पार्टी जो बीच में सुस्त हो गई थी उसको फिर से एनर्जी मिल गई आपके डीएम से, ठीक है। और आश्चर्य इस बात का कि इतना इतना कोरोना फैला हुआ है, इतना पैनिक फैला हुआ है बाहर, तब भी तब भी <laughs> आपका डीएम थर्ड पार्टी को एनर्जी दे रहे हैं और थर्ड पार्टी को अभी भी एनर्जी की ज़रूरत है या वो ले रही है, और वो बहुत ही वियर्ड एनर्जी है, बहुत ही वियर्ड एनर्जी है जो मुझे आपसे डिस्कस करने की ज़रूरत थी। और सिर्फ मैं इसके लिए इतना ही कहूँगी कि हम रिस्पॉन्सिबल हैं, क्योंकि आपका पर्सन आ, आपका हिस्सा है, share same consciousness, same chakra centres. तो कहीं it's like a see saw, मैंने बताया था, यहाँ आप डिसबैलेंस होंगे वहाँ उन्हें डिसबैलेंस होना ही है, उनकी क्या गलती है, कहाँ डिसबैलेंस हो रहे हैं, जाके अपने अंदर जाके चेक करिए, खुद भी चेक करिए कि आप कहाँ डिसबैलेंस हो रहे हैं, और अपने सी सॉ को नीचे से ऊपर लेके आइए, बिल्कुल पैरेलल लेके आइए, बैलेंस में लेके आइए, क्योंकि you know आपके थोड़े से डिसबैलेंस होने से या आपकी ज़्यादा इंटेंसिटी दे देने से या ज़्यादा आपकी एनर्जी दे देने से आपके डीएम को तो एनर्जी मिल जाएगी, जिस एनर्जी को लेने के लिए वो आपके पास आए थे, और जो एनर्जी वो थर्ड पार्टी और उनके बीच का जो रिश्ता बहुत सुस्त हो गया था because उनके पास एनर्जी थी ही नहीं, और आपसे एनर्जी लेके वो आपकी एनर्जी को वहाँ इन्वेस्ट कर दें, डेफिनेटली ये किसको अच्छा लगेगा? कौन अपनी एनर्जी को कहीं और इन्वेस्ट करते हुए देख, देख सकता है, देख पाएगा? यस, तो इसका बस एक ही उपाय है, अगर आप डिसबैलेंस हो रहे हो तो आप बैलेंस में आओ। इनर वर्क से अगर मन हट रहा है तो वापस से इनर वर्क करना शुरू करो। अब तक आप फोकस थे, भगवान से जुड़े हुए थे, सरेंडर मोड में थे, अब थोड़ा सा भी अगर आपने डिसबैलेंस कर लिया है तो फिर से बैक टू पवेलियन आओ, राइट।
और अब अगर आपको लगता है कि आपने बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी अपने पर्सन को दे दी थी, तो थोड़ी सी अपनी एनर्जी पुल बैक कर लो, ठीक है। ये टाइम जैसा भी है, उनको, उनके लिए प्रेयर करो, प्रोटेक्शन दो, पर कितनी एनर्जी देनी है इसका हिसाब किताब आपको लेना खुद आना चाहिए, राइट। तो एनर्जी का ध्यान रखना है, कितना देना है, कितना नहीं ले, दे, नहीं देना है, और आपको किस तरीके से इस वक्त फर्म एंड स्ट्रांग रहना है, इनर वर्क करना है, या आपको ऐसा लगता है कि मैं कहीं किसी सिचुएशन में फंस गई हूँ लाइफ में, फैमिली में, घर में लोग आके बीमार पड़ रहे हैं, आपका भी बैलेंस छूट रहा है, तो ये एक टेस्ट का टाइम है। अगर आपका बैलेंस टूट रहा है तो आइए वापस बैक टू पवेलियन आइए, इट्स ओके, कुछ नुकसान नहीं हुआ, कुछ गया नहीं है, जो छूट रहा था वो वापस खींच लीजिए। तभी तो मैं वार्निंग देती हूँ आप लोगों को, तभी तो मैं चैनलिंग करती हूँ। What's the purpose? It's not the purpose of gaining my views, is my purpose कि आप लोग अलार्म, आपको अलार्म मिल जाए, आप लोग अलर्ट हो जाओ, बैक टू पवेलियन आ जाओ, पैनिक के नाम पे टाइम वेस्ट मत करो, ठीक है। ध्यान रखिए दोस्तों। God bless you all, love you all.